Hello everyone, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar. आज हम DCM JEE 2022 का DCM 46 डिस्कस करने जा रहे हैं, फिजिक्स में 16, जिसमें modern physics, unit and dimension, error measurement है। पार्ट वन JEE मेंस में फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, सेक्शन ए का, जिसमें हमें एक इक्वेशन दे रखी है और इनके लिए मेंशन किया हुआ है कि एस स्पीड है, एक्स डिस्प्लेसमेंट है, यूनिट ऑफ बी बताना है क्या होगा यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे जो भी एक्सपोनेंशियल क्वांटिटीज होती है उनमें जो पावर है वो डायमेंशन लेस होता है, तो यहाँ पे B X T dimensionless quantity है। तो अगर B X T dimensionless quantity है तो जो बी का डायमेंशन है या यूनिट है वो हो जाएगा वन अपॉन एक्स टी के यूनिट के बराबर। ये यूनिट कंपेयर कर सकते हैं इस तरह से। अब एक्स दे रखा है यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट मीटर में, टी टाइम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा मीटर इनवर्स सेकंड इनवर्स इसका यूनिट। तो फर्स्ट इसके अकॉर्डिंग अपना ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमें एक फिजिकल क्वांटिटी दे रखी है ए और वो कुछ डिपेंड कर रहा है ए बी सी डी पर, और इक्वेशन गिवन है, परसेंटेज एरर बतानी है मेजरमेंट में अगर ए बी सी डी के अंदर परसेंटेज एरर दे रखी है तो। तो इस क्वांटिटी के अंदर एरर कैलकुलेट करने के लिए हम बोल सकते हैं कि जब भी क्वांटिटीज मल्टीप्लाई डिवाइड हो रही है तो उसमें फ्रैक्शनल एरर हम ऐड कर सकते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि twice of delta A by A plus three times of delta B by B, और अगर एरर कैलकुलेट कर रहे हैं तो डिनोमिनेटर वाली वैल्यू की जो पावर है उसको भी प्लस ही लिखना है। तो delta C by C, C की पावर वन थी और डी की पावर है हाफ, इसलिए half delta D by D, और इस पूरी क्वांटिटी को इंटू हंड्रेड कर देंगे तो ये परसेंटेज एरर आ जाएगी ए के अंदर। तो परसेंटेज एरर ए में ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा twice of delta A by A into hundred, A के अंदर परसेंटेज एरर टू हो गई टोटल, ये थ्री थी, थ्री is nine plus C में percentage error two plus D में परसेंटेज एरर का हाफ वन, तो ये वैल्यू आ जाएगी फोर्टीन। तो टोटल परसेंटेज एरर यहाँ पे फोर्टीन है इसके अंदर। तो फोर्थ ऑप्शन इसके अंदर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में एक स्टूडेंट टाइम पीरियड मेजर कर रहा है हंड्रेड ऑसिलेशन का सिंपल पेंडुलम में, और चार डेटा सेट दे रखा है इसमें। तो इसमें मिनिमम डिवीजन जो क्लॉक का बोल रखा है वो वन सेकेंड है, तो मीन टाइम कितना होगा वो बताना है इसके अकॉर्डिंग। तो देखें यहाँ पे ये जो चार ऑसिलेशन लिए हुए हैं इनका एवरेज वैल्यू जो होगा वो तो हम बोल सकते हैं टाइम पीरियड इसका हंड्रेड ऑसिलेशन का टाइम जो है। तो इसकी मीन वैल्यू कैलकुलेट कर ले तो मीन वैल्यू आ जाएगी five six seven eight divide by four, मतलब टू नाइनटी टू इसकी मीन वैल्यू आ जाएगी। सभी को एड करके डिवाइड बाई टू कर रहे हैं तो ये तो वैल्यू आ गई, लेकिन प्लस एरर और लिखनी है तो हर किसी वैल्यू के साथ डिफरेंस लें। 90 माइनस ये फर्स्ट में एरर आई टू, सेकंड में एरर आ गई 91 माइनस 92 मीन वैल्यू वन, नेक्स्ट में एरर होगी 95 माइनस 92, इसमें एरर हो गई थ्री, नेक्स्ट में 92 माइनस 92 जीरो, इन सब का हम मीन वैल्यू लेंगे तो वो हम एरर बोल सकते हैं। तो ये हो गया सिक्स डिवाइड बाय फोर, तो six divide by four one point five. लेकिन क्योंकि हम जिस डिवाइस से मेजर कर रहे हैं उसका लीस्ट काउंट वन है, तो वन के मल्टीपल में ही वैल्यूज होनी चाहिए, इसको राउंड ऑफ करेंगे तो राउंड ऑफ करेंगे तो one point two, round off five है, उससे पहले वाला नंबर ऑड है तो इसको राउंड ऑफ करने पर ये टू हो जाएगा। इसलिए हम बोल सकते हैं यहाँ पे जो वैल्यू है मीन वैल्यू वो 92 प्लस माइनस टू सेकेंड के बराबर है, जो हो जाएगा अपना आंसर नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर यहाँ पर एक फिजिकल क्वांटिटी मेजर कर रहे हैं और रिजल्ट को एक्सप्रेस कर रहे हैं एन यू में, जहां पे यू जो है वो यूनिट है, एन न्यूमेरिकल वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये हमेशा रहेगा, यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट को जब रिलेट कर रहे हैं तो N U equals to constant रहता है, या N one U one equals to N two U two, तो N inversely proportional to U हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर गैस इक्वेशन गिवन है और P pressure V volume बोल रखा है, A और B सम कांस्टेंट है, तो डायमेंशन ऑफ A बताना है। तो डायमेंशन ऑफ A बताने के लिए हम बोल सकते हैं कि ये जो पूरा क्वांटिटी है इसके अंदर जो P का डायमेंशन है सेम डायमेंशन इसका होना चाहिए। तो हम बोल सकते हैं कि डायमेंशन ऑफ A जो है वो सेम है as a dimension of P V square, तो पी वी स्क्वायर की डायमेंशन के बराबर है। अब pressure force per unit area, तो उसका डायमेंशन हो जाता है M L minus one T minus two. Volume है, वॉल्यूम का डायमेंशन हो जाएगा एल क्यूब, लेकिन स्क्वायर है तो एल की पावर सिक्स, तो टोटल हो जाएगा M L raise to power five T raise to power minus two. तो ये हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन अपना। फिफ्थ के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक वर्नियर कैलिपर में वन एम एम मार्क जो है मेन स्केल में, वन एम एम के मार्क्स है सॉरी मेन स्केल के अंदर, और twenty equal division vernier scale के मैच हो रहे हैं सिक्सटीन मेन स्केल के डिवीजन से, तो वर्नियर स्केल का लीस्ट काउंट कितना है। तो वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट हम बोलते हैं least count of main scale into one minus number of division coincide main scale के कितने हो रहे हैं वर्नियर स्केल से, divide by number of division in vernier scale twenty. तो ये वैल्यू हो जाएगी फोर बाई ट्वेंटी या टू बाई टेन, तो टू एम एम बाई टेन या zero point two M M ये हो जाएगा इसमें फोर्थ ऑप्शन इसके अकॉर्डिंग। सिक्स में नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं सेवंथ में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में एक वेव ट्रेवल कर रही है एक मीडियम में और उसका इक्वेशन गिवन है वेव इक्वेशन।
जिसमें A B C are constant, तो कौन सा क्वांटिटी डायमेंशन होगा इसमें वो बताना है। तो देखें यहाँ पे जो y का डायमेंशन है सेम a का डायमेंशन होगा, बी टी का डायमेंशन डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, सी एक्स एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। तो पहले में y by ए बोल रखा है, तो y और a का सेम डायमेंशन, तो ये डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, तो ये नहीं होगा फर्स्ट। सेकंड में बी टी डायमेंशनलेस है, सी एक्स डायमेंशनलेस है, b by C, B का डायमेंशन बोल सकते हैं टाइम इनवर्स, ताकि बी और टी डायमेंशनलेस हो जाए। सी का डायमेंशन बोल सकते हैं मीटर इनवर्स, तो ये टाइम इनवर्स में है, ये मीटर इनवर्स में है, तो बी बाई सी इसका कुछ ना कुछ डायमेंशन होगा, वैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये वो क्वांटिटी है जिसका डायमेंशन है। Next question, question number eight. Question number eight में वायर का मास गिवन है, रेडियस गिवन है, लेंथ गिवन है, तो इसके मेजरमेंट में परसेंटेज एरर बताना है डेंसिटी के मेजरमेंट में। तो डेंसिटी हम लिखेंगे मास अपॉन वॉल्यूम, और वायर है वॉल्यूम लिख सकते हैं एरिया इंटू लेंथ। तो डेंसिटी में परसेंटेज एरर के लिए फ्रैक्शनल एरर लिख दिया, delta G by delta rho by rho equals to delta M by M plus twice delta R by R plus delta L by L. Percentage के लिए इंटू हंड्रेड कर दो, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, परसेंटेज एरर आएगा। तो यहाँ पे पहले डेल्टा एम लिख देते हैं, डेल्टा एम की value zero point zero zero three divide by M point three plus twice delta R, ये वैल्यू है zero point zero zero five, R में error divide by zero point five plus delta L zero point zero six divide by six. तो यूनिट सारी आपस में कैंसिल हो जाएगी, तो यूनिट में देखने की जरूरत नहीं है कि एम एम में है कि सेंटीमीटर में है। अब ये वैल्यू आ गई 0.01, ये वैल्यू आ गई 0.01 का ट्वाइस, ये वैल्यू हो गई 0.01। तो 0.1 मतलब 1 2 3 4 इंटू हंड्रेड, तो ये परसेंटेज वाइज देखोगे तो 4% आ जाएगा, इंटू हंड्रेड किया तो 4% यहाँ पे इसके अंदर रह रहा है। फोर्थ क्वेश्चन नंबर 8 के बाद क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 में एक फिजिकल क्वांटिटी दे रखी है, तो इसमें ए बी सी के लिए बताना है कि कौन सा करेक्ट है। तो प्रेशर की डायमेंशन हम बोल सकते हैं M L minus one T minus two, तो फर्स्ट मैच हो रहा है। सेकंड भी चेक कर लेते हैं, वेलोसिटी होगा एल टी माइनस वन, तो ए वन बोल रखा है, गलत है वेलोसिटी वाला। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन में भी मास वाला टर्म नहीं आएगा, फोर्स में मास वाला टर्म आएगा, वो दे नहीं रखा, तो फर्स्ट अपना करेक्ट है नाइन्थ के अंदर। Question number ten, क्वेश्चन नंबर टेन में सिग्निफिकेंट डिजिट्स बतानी है इनके अंदर। तो यहाँ पर ये जीरो जो इनसाइड आता है उन सबको काउंट करते हैं, तो इसमें total number of significant digits five है। लास्ट नॉन जीरो डिजिट जो है उससे पहले वाले कितने भी जीरो हो, चाहे वो डेसिमल के अंदर हो डेसिमल के बाहर हो, ये सारे नॉन सिग्निफिकेंट होते हैं। तो इसमें number of significant digit one है। और यहाँ पे पावर को छोड़ के ये जो वैल्यू लिखी हुई है इसके अकॉर्डिंग सिग्निफिकेंट डिजिट बोलेंगे तो यहाँ पे सिग्निफिकेंट डिजिट टू है। तो five one two first correct हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन में फिजिकल क्वांटिटी दे रखी है और इनमें परसेंटेज एरर दे रखी है, तो पी के अंदर एरर कितनी होगी पूछी हुई है। तो पी के अंदर एरर हो जाएगी ए के अंदर एरर का half delta A by A, B के अंदर एरर का twice delta B by B, C की पावर थ्री थी तो three times delta C by C, error निकाल रहे हैं इसलिए प्लस ही आ जाएगा four delta D by D और इंटू हंड्रेड परसेंटेज के लिए। तो ये आ गया डेल्टा ए में परसेंटेज एरर दे रखी है टू, तो ये आ गया वन परसेंट बाई टू किया था। बी में दे रखा है वन तो वन इंटू टू, सी में दे रखा है three, three into three nine, D में दे रखा है five, five into four twenty. तो ये टोटल परसेंटेज एरर इसके अंदर आ जाएगा जो आ गया थर्टी टू, तो thirty two percent total error इसमें। इलेवन के बाद question number twelve, question number twelve में रिलेशन बताना है लैम्डा वन जो वेवलेंथ है लाइमन सीरीज का लिमिट, और lambda two wavelength series limit of Balmer series, lambda three जो है wavelength of first line of Lyman series. तो देखें यहाँ पे लाइमन सीरीज बता रखी है, बामर सीरीज बता रखी है और इसमें वेवलेंथ बता रखी है लैम्डा वन जो है इसको इनफाइनाइट एक ले लेते हैं, तो lambda one wavelength series limit of Lyman series, तो लाइमन सीरीज की सीरीज लिमिट मतलब इसके करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ है लैम्डा वन। फिर लैम्डा टू, लैम्डा टू बोल रखा है series limit of Balmer series, Balmer की सीरीज लिमिट ये हो गई लैम्डा टू। फिर लैम्डा थ्री बोल रखा है first line of Lyman series, तो फर्स्ट लाइन मतलब बिल्कुल क्लोज वाले से आ रही होगी, ये लैम्डा थ्री। तो इनमें आपस में रिलेशन पूछा हुआ है, तो हम बोल सकते हैं कि इन दोनों की एनर्जी को अगर ऐड कर दें, क्योंकि इनका एनर्जी डिफरेंस मिला के इसके एनर्जी डिफरेंस के बराबर है, तो हम इन दोनों का एनर्जी ऐड कर दें तो S C by lambda two plus S C by lambda three equals to S C by lambda one. तो ये एस सी कैंसिल हो जाएगा तो one by lambda two plus one by lambda three equals to one by lambda आ जाएगा। ये इनके बीच में रिलेशन है। फर्स्ट में बोल रखा है कि इनका समेशन, तो वो गलत है। सेकंड में बाकी दो का समेशन, थर्ड में भी फर्स्ट और सेकंड का समेशन यही बोल रखा है, तो थर्ड भी गलत है। तो केवल और केवल ऑप्शन अपना फोर्थ इसमें करेक्ट हो जाएगा कि ये इनवर्स में ऐड होते हैं, तो ऑप्शन कोई सही सही नहीं है इनमें से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन नंबर 13 में ratio of wavelength of longest wavelength of Lyman and Balmer series in hydrogen spectrum. तो लॉन्गेस्ट वेवलेंथ बोल रखी है, इसलिए स्मॉलेस्ट एनर्जी गैप होगा। तो एनर्जी गैप स्मॉलेस्ट लेना है, लाइमन के लिए हो गया 2 से 1 लाइमन का मैक्सिमम वेवलेंथ। फिर इस तरह से बामर में मैक्सिमम वेवलेंथ आ जाएगा, इसके बिल्कुल क्लोज से आ रहा होगा एन बराबर 3 से। तो बामर की मैक्सिमम वेवलेंथ इसके करस्पॉन्डिंग आएगी, जब 3 से 2 आएगा एनर्जी गैप सबसे कम, तो एनर्जी वेवलेंथ सबसे ज्यादा होगा। तो यहां पे बोल सकते हैं कि एनर्जी डिफरेंस है या 1 by lambda equals to R Z hydrogen के लिए बोल रखा है 1 by N one square minus one by N two square, ये आ गया फर्स्ट लाइमन के लिए। फिर बामर के लिए, तो बामर के लिए आ जाएगा R one by two square minus one by three square nine, तो ये आ गया आर थ्री बाई फोर, ये वैल्यू आ जाएगी five R by four into nine, ये आ जाएगा। तो इनका रेशियो लेंगे तो lambda Balmer upon lambda Lyman, इनका रेशियो ये आ गया, रेशियो इधर से R by four, R by four cancel हो जाएगा और ट्वेंटी सेवन बाई फाइव इनका रेशियो आ जाएगा। तो Balmer upon Lyman, Lyman upon Balmer पूछा हुआ है, तो ये ratio twenty seven, five by twenty seven हो जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट है 13 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14। 14 में इनमें से कौन से में अल्फा पार्टिकल एमिट होगा वो बोल रखा है। तो अगर अल्फा पार्टिकल एमिट होगा तो उसके करस्पॉन्डिंग कोई समय में अगर अल्फा पार्टिकल एमिट हो रहा है मतलब हीलियम न्यूक्लियस, तो ये होना चाहिए कि जो एटॉमिक मास नंबर है उसमें डिफरेंस 4 का होना चाहिए, एटॉमिक नंबर और जो नंबर है उसमें डिफरेंस 2 का होना चाहिए। तो फर्स्ट में नहीं दे रखा, इसमें 2 का डिफरेंस है, ऊपर भी 2 का डिफरेंस है, तो ये हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे अल्फा पार्टिकल लिमिट हुआ होगा। इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, कोई अल्फा पार्टिकल एमिट नहीं हुआ, इसमें भी डिफरेंस नहीं है, तो अल्फा पार्टिकल केवल और केवल सेकंड इक्वेशन के करस्पॉन्डिंग है। 14 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15। 15 में आ, यूरेनियम 238 210 में कन्वर्ट हो रहा है, तो कितने अल्फा बीटा डीके इसके अंदर हो रहे होंगे वो देखें। तो इसमें एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास नंबर को बैलेंस करते हैं, मतलब प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को बैलेंस कर रहे हैं। तो यहां पे अल्फा पार्टिकल निकले होंगे कुछ N1 मान लो, और बीटा पार्टिकल निकले होंगे, बीटा पार्टिकल तो ये बीटा पार्टिकल के करस्पॉन्डिंग। तो जरा बैलेंस करते हैं। तो यहाँ पे इसमें 238, 210 डिफरेंस इनका आ रहा है 28 का, तो 28 इक्वल्स टू 4 N one plus 0 N two. तो यहाँ से एन वन की वैल्यू हो गई 7, तो एन वन की वैल्यू 7, एन टू की वैल्यू डिफरेंस है इनका, अ, 5 7 का, 7 डिफरेंस, तो 7 equals to twice of N one minus N two. तो एन वन की वैल्यू 7 है, ये हो गया 14, 14 माइनस 7 लेंगे तो एन टू की वैल्यू वही 7 आ जाएगी। तो एन वन एन टू दोनों की वैल्यू 7 है, तो अल्फा और बीटा पार्टिकल 7 7 यहाँ पे इमिट हुए हैं। 15 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16। 16 में एक रिएक्शन दे रखी है यूरेनियम की, इसमें जो सेम मास के न्यूक्लियस है उनका फॉर्मेशन हो रहा है इसमें, और X के लिए बोल रखा है X और Y का जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है वो 8.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और यूरेनियम के लिए 7.6। तो टोटल एनर्जी कितनी रिलीज होगी इसके अंदर वो कैलकुलेट करना है। तो इसमें टोटल एनर्जी हम बोल सकते हैं कि जो बाइंडिंग एनर्जी है टोटल प्रोडक्ट की और माइनस बाइंडिंग एनर्जी जो रिएक्टेंट है, इनका जो डिफरेंस है इसको हम बोल सकते हैं कि इतनी एनर्जी इस रिएक्शन के अंदर रिलीज हुई होगी। तो X की बाइंडिंग एनर्जी कितनी हो गई, 88.5 पर न्यूक्लियॉन है और टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है 117। ऐसे ही Y की भी 8.5 है, टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है 117, माइनस यूरेनियम का 7.6, टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन है 236। तो इनका डिफरेंस ले लें, तो डिफरेंस लें अगर तो ये आ गया 8.5 इंटू 14 3 और 2 माइनस 7.6 इंटू 236। तो यहाँ पर अगर हम इन दोनों को लगभग अभी इक्वल भी मान लें तो ये हम एक 1 इंटू टू हंड्रेड के अप्रॉक्स ही डिफरेंस आएगा। ये लगभग वैल्यू अगर इक्वल कंसीडर कर ले तो ये डिफरेंस लगभग इनका 1 के आसपास है, इंटू टू हंड्रेड के अराउंड वैल्यू आएगी। तो ये वैल्यू हम अप्रॉक्सीमेट बोल सकते हैं कि 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास। और वैसे भी अप्रॉक्सीमेट पूछा हुआ है तो ये 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी इसमें रिलीज होगी। 17, तो क्वेश्चन नंबर 17 में हाफ लाइफ दे रखी है 100 माइक्रोसेकेंड, टाइम कितना लगेगा रेडियो एक्टिव सैंपल में इसको वन बाई सिक्स तक, वन बाई सिक्सटीन तक लिखे होने में, मतलब ओरिजिनल जितना था उसका वन बाई सिक्सटीन रह जाना चाहिए, तो उसमें कितना टाइम लगेगा। तो इसमें इनिशियल जितने भी एक्टिव नंबर ऑफ न्यूक्लियाई थे उसके हाफ हो जाएंगे एक हाफ लाइफ के बाद।
अगले हाफ लाइफ के बाद और हाफ हो जाएंगे, अगले हाफ लाइफ के बाद और हाफ हो जाएंगे, और बोल रखा है कि बाई सिक्सटीन हो जानी चाहिए, तो बाई सिक्सटीन मतलब एक तरह से फोर हाफ लाइफ पास हो गई, और फोर हाफ लाइफ मतलब फोर हंड्रेड माइक्रो सेकेंड यहाँ पे आ जाएगा इसमें। तो four half life four hundred micro second. Seventeen के बाद क्वेश्चन नंबर एटीन, एटीन में एक मेटल सरफेस पे मोनोक्रोमेटिक लाइट वेवलेंथ लैम्डा की आ रही है, इसके लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल है five V naught. Same surface को जब वेवलेंथ थ्री लैम्डा से इंसिडेंट करवा रहे हैं तो स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नॉट है, वर्क फंक्शन पूछा हुआ है। तो पहले एस सी बाय लैम्डा इतनी एनर्जी का फोटोन आया और स्टॉपिंग पोटेंशियल फाइव ई वी नॉट इतनी एनर्जी उसको रोकने में लग गई, इनका डिफरेंस जो है ये वर्क फंक्शन के बराबर था, फाइव के बराबर। या इस तरह से बोल दो कि जो एनर्जी थी फोटोन की, वो फोटोन की एनर्जी वर्क फंक्शन में कुछ बाहर निकालने में गई, बाकी एनर्जी काइनेटिक एनर्जी थी जो स्टॉपिंग पोटेंशियल से फाइव ई नॉट के बराबर है। दूसरे वाले कंडीशन में ये है S C by three lambda equals to five plus इस बार स्टॉपिंग पोटेंशियल है वी नॉट के बराबर। वर्क फंक्शन की वैल्यू पूछी है in terms of S C by lambda, तो इसको हटा दो वर्क फंक्शन इस ई वी नॉट को, तो फाइव टाइम्स करें इसको और डिफरेंस ले लें। तो फाइव टाइम्स करेंगे तो इधर रह गया H C by three lambda five minus H C by lambda, और इधर आ जाएगा five five minus five four five, ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये डिफरेंस आ गया टू बाय थ्री बाय फोर और एच सी बाय लेमडा, इतना वर्क फंक्शन का वैल्यू आ जाएगा। तो one by six of H C by lambda ये वर्क फंक्शन, तो एटीन हो गया। एटीन के बाद क्वेश्चन नंबर वन इंटीजर टाइप में सेक्शन बी के अंदर फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में एक पार्टिकल दे रखा है मास एम का और उसकी पोटेंशियल एनर्जी दे रखी है minus half M B square R square, और कांस्टेंट बी एक कांस्टेंट है, आर डिस्टेंस पे पार्टिकल ओरिजिन से न्यूक्लियस के अराउंड रोटेट कर रहा था। बोहर मॉडल में क्वांटम जो एंगुलर मोमेंटम है वो अप्लाई करते हुए इसमें यह बताना है कि जो रेडियस है एनथ ऑर्बिट की वो एन की पावर वन बाई एक्स के अगर प्रोपोर्शनल है तो एक्स कितना होगा। रेडियस कंपेयर करने के लिए बोल रखा है, एक तो एनर्जी दे रखी है तो एनर्जी से हम फोर्स कैलकुलेट कर ले डिफरेंशिएट करके, तो डिफरेंशिएट करेंगे तो फोर्स की वैल्यू आ जाएगी आर स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू are, तो एम बी स्क्वायर आर, ये इस पे फोर्स आ गया। अब जो फोर्स है वो अगर सर्कुलर पाथ में ये घूम रहा है तो फोर्स की वैल्यू हो जाएगी M V square by R के बराबर, एक रिलेशन ये है। तो यहां से V square proportional to R square हो गया, या we proportional to are बोल सकते हैं यहां से। दूसरा ये बोल रखा है कि यहां पे एंगुलर मोमेंटम बोहर मॉडल के अकॉर्डिंग जो हम बोलते हैं तो एंगुलर मोमेंटम आ गया इसका एम वी आर, वो N H upon two pi.
अब वी आर के प्रोपोर्शनल है तो यहाँ से बोल सकते हैं कि R square proportional to N या R proportional to one by N raise power one by two दिया जाएगा। तो x की वैल्यू पूछी है तो x की वैल्यू यहाँ पे हो गई, ये जो x था x की वैल्यू टू हो जाएगी। फर्स्ट के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में एक एक्साइटेड स्टेट है 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की, इसमें इलेक्ट्रॉन आ रहा है और टोटल 4890 एंगस्ट्रम की वेवलेंथ एमिट कर रहा है। तो इसकी इनिशियल स्टेज कौन सी थी वो डिटरमाइन करनी है। तो इस ट्रांजिशन स्टेट का मतलब, इस एक्साइटेशन स्टेट का मतलब है कि ये n इक्वल्स टू टू पर है, क्योंकि इसी के करस्पॉन्डिंग एक्साइटेशन स्टेट ही आती है। यहाँ पे टोटल एनर्जी 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसकी एनर्जी आ जाती है minus three point four electron volt. तो यहाँ से यहाँ तक भेजने में जो एक्साइटेशन एनर्जी है वो 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही चाहिए होती है। तो इसका मतलब ये n इक्वल्स टू टू के अंदर ट्रांजिशन करके आ रहा है और किसी हायर एक्साइटेशन स्टेट इससे आ रहा है, और इसमें आने पर ये इमिट कर रहा है 4890 एंगस्ट्रम का फोटो। तो ये पूछा हुआ है कि ये कौन से ऑर्बिट के अंदर था, तो हम एनर्जी से कैलकुलेट कर सकते हैं या इसकी वेवलेंथ को लिख देते हैं यहाँ पे कि one by lambda equals to R, R की वैल्यू बोल सकते हैं nine one one angstrom, Z square hydrogen one by N one square minus one by N two square. ठीक है, यहां से जब कैलकुलेट करेंगे तो एन टू की वैल्यू हमारे पास फोर के बराबर आ जाएगी। तो ये फोर्थ एक्साइटेशन स्टेट से सेकंड के अंदर जंप कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड के अंदर यहाँ पे पीरियड सिंपल पेंडुलम का दे रखा है और लेंथ जो है वो 10 सेंटीमीटर है, 1 mm एक्यूरेसी के साथ मेजर किया हुआ है। पीरियड ऑफ ऑसिलेशन 0.5 सेकंड है और 100 ऑसिलेशन का, और एक सेकंड जिससे मैच कर मेजर कर रहे हैं उसका लीस्ट काउंट एक सेकंड है। तो परसेंटेज एरर जी में कितना होगा, तो जी को यहां से लिख सकते हैं हम 4 pi square L by T square. G में परसेंटेज एरर कैलकुलेट करना है तो delta G by G equals to delta L by L plus twice of delta T by T. Percentage के लिए इंटू हंड्रेड कर देंगे तो डेल्टा एल है टेन सेंटीमीटर, सॉरी एल है टेन सेंटीमीटर, डेल्टा एल है पॉइंट वन, सेम यूनिट लिखनी है। ये अगर एम एम में है तो इसको एम एम में लिखो या सेंटीमीटर में इसको कन्वर्ट करके लिख दो, तो point one by ten delta L by L plus twice delta T by T. तो डेल्टा टी टाइम का डिफरेंस एक सेकंड का है, लेकिन ये एक ऑसिलेशन का नहीं है, हंड्रेड ऑसिलेशन का है। हंड्रेड ऑसिलेशन मतलब टोटल फिफ्टी सेकंड का, तो फिफ्टी सेकंड के अंदर एक सेकंड की एरर है, तो इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये परसेंटेज एरर जी के अंदर आ जाएगी। तो ये वैल्यू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया वन, प्लस हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ गया फोर, तो फाइव परसेंट के बराबर जी के अंदर error. Next question number four, फोर के अंदर एक स्क्रू गेज है और इससे डायमीटर मेजर कर रहे हैं एक वायर का। मेन स्केल की रीडिंग है zero M M, circular scale में 52 डिवीजन है और एक एम एम मेन स्केल का में 100 करस्पॉन्डिंग डिवीजन आ रहे हैं। तो इसका लीस्ट काउंट जो आ जाएगा वो आ जाएगा least count of main scale upon number of division in circular scale, तो 0.01 mm आ जाएगा। ये लीस्ट काउंट आ गया। अब मेन स्केल की रीडिंग तो जीरो थी, तो सर्कुलर स्केल की रीडिंग आ जाएगी 52 इंटू सर्कुलर स्केल का लीस्ट काउंट 0.01, तो ये आ गया 0.52 mm। तो ये रीडिंग आ गई क्योंकि मेन स्केल नहीं थी, तो ये रीडिंग आ गई। और यही पूछा था कि डायमीटर कितना है mm के अंदर, तो डायमीटर इसका आ जाएगा 0.52 mm के बराबर क्वेश्चन नंबर फोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें गिवन है कि energy difference between first two level of hydrogen atom is 10.2, what is the corresponding energy difference for singly ionized helium atom. तो हीलियम के लिए कितना आएगा वो पूछा हुआ है। तो देखें हीलियम और इसमें एनर्जी डिफरेंस में रिलेशन सीधा सीधा क्या है कि अगर हम z square से मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि वही क्या हुआ 13.6 z square n square by n square, तो यहाँ पे z square का एनर्जी का डिफरेंस है केवल, तो ये था 10.2, तो हीलियम के लिए हो जाएगा एनर्जी z square times, और z की वैल्यू है हीलियम के लिए 2, तो 4 टाइम्स इसको कर दोगे तो 4 टाइम्स करने पर 40.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स में बोल रखा है कि 24.6 एनर्जी रिक्वायर्ड है एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए हीलियम से। तो इसमें न्यूट्रल हीलियम एटम से दोनों इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए? तो हीलियम से दोनों इलेक्ट्रॉन निकालने, तो पहले इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए तो एनर्जी बोल रखी है 24.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। सेकंड इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो हो गई 13.6 Z square by one square. जो अगला इलेक्ट्रॉन है सिंगली आयनाइज हीलियम से निकालने के लिए तो इतनी एनर्जी चाहिए, तो ये टोटल एनर्जी यहाँ पे हम बोल रहे होंगे। तो 24.6 प्लस 4 टाइम्स 4 और 14 4 5 54.4 और टोटल वैल्यू आ जाएगी ये 0 9 7, तो 79.0 इलेक्ट्रॉन वोल्ट यहाँ पे एनर्जी चाहिए दोनों इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए इसके लिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में लिथियम से एक प्रोटॉन मिलके दो हीलियम न्यूक्लियस बना रहे हैं। बाइंडिंग एनर्जी बता रखी है लिथियम सेवन की और हीलियम की, तो इसमें कितनी एनर्जी रिलीज होगी वो इसके अंदर कैलकुलेट करना है। तो बाइंडिंग एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट, तो बाइंडिंग एनर्जी प्रोडक्ट की कितनी हो गई, दो हीलियम है तो टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन ही लिख दो, तो टोटल नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन हो गए एट, और पर न्यूक्लियॉन एनर्जी थी हीलियम के लिए 7.06।
माइनस रिएक्टेंट की बाइंडिंग एनर्जी, प्रोटॉन की खुद की कुछ नहीं है, लिथियम की है तो सेवन है lithium nucleon into seven point zero six, sorry five point six zero, ये तो ये एनर्जी आ जाएगी। तो इनका डिफरेंस हमें लेना है, तो डिफरेंस आ जाएगा eight four fifty six minus zero two four thirty nine, तो इनका डिफरेंस हो गया twenty eight point six seven और वन, तो सेवनटीन पॉइंट टू एट, तो seventeen point two eight mega electron volt इनके अंदर एनर्जी रिलीज होगी इस रिएक्शन के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट, तो पार्ट वन अपना कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पार्ट टू पे चलते हैं। Part two JEE advance section A, जिसमें दो पैराग्राफ है। तो फर्स्ट पैराग्राफ, सैंपल के अंदर दो रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाई है एक्स और वाई, जिनकी हाफ लाइफ टू और वन है, और एक्स वाई के अंदर डीके हो रहा है, वाई जेड के अंदर। टी बराबर जीरो पर एक्टिविटी जो है वो इक्वल है दोनों की ए नॉट के बराबर, इनिशियल एक्टिविटी ए नॉट, और सैंपल में एन एक्स और एन वाई जो न्यूक्लियाई है इसके, वो किसी भी टाइम टी पर कुछ इस तरह का रिलेशन यहाँ पे गिवन है। तो इसमें सी वन एक कांस्टेंट दे रखा है, तो इसमें फर्स्ट सेक्शन, फर्स्ट पार्ट जो है उसमें करेक्ट वैल्यू पूछी हुई है सी वन की, जो सी वन कांस्टेंट है इसकी वैल्यू कितनी है। तो देखिए इस इक्वेशन में सी वन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो टी बराबर जीरो के करस्पॉन्डिंग एक्टिविटी दोनों की ए नॉट है, तो एक्टिविटी ए नॉट आनी चाहिए। और एक्टिविटी हम बोलेंगे activity A X, initial activity बोल दो, तो इनिशियल एक्टिविटी ए एक्स की क्या होगी, lambda X into N naught X. ये ऐसे ही वाई की एक्टिविटी बोल सकते हैं, initial initial activity of Y जिसको ए नॉट बोला हुआ है दोनों को ही, तो ये एक्टिविटी हो जाएगी lambda Y N naught Y, Y के न्यूक्लियाई। तो किसी भी टाइम पर न्यूक्लियाई बोल रखे हैं एन एक्स और एन वाई, तो यहाँ पे ये वाला जो टर्म है ये हो गया एक्टिविटी टी बराबर जीरो पे, at T equals to zero पे पुट कर रहे हैं, तो ये एक्टिविटी ए की, सॉरी वाई की ए नॉट. ये वैल्यू देखोगे तो लैम्डा नॉट एन नॉट, ये एक्टिविटी है बी की, सॉरी एक्स की, वो भी ए नॉट के बराबर है। तो दोनों की इनिशियल एक्टिविटी सेम है ए not plus यहां पे एक टर्म रह गया लैम्डा एक्स एन वाई, तो lambda X divide by lambda Y कर दे रहे हैं एक बार, और लैम्डा वाई एन वाई को हम बोल सकते हैं ए not plus T बराबर जीरो रखा तो टी बराबर जीरो पे ये पूरा वैल्यू जो आएगा, ये पूरा वैल्यू, ये वैल्यू हो जाएगा वन, तो ये वैल्यू हो जाएगा प्लस सी वन। अब इनकी हाफ लाइफ क्या दिख रही है, एक्स की हाफ लाइफ डबल है वन से, तो लैम्डा हम क्या बोलेंगे, lambda equals to log two by half life two, ये लैम्डा एक्स है। लैम्डा वाई जो होगा, लैम्डा वाई की वैल्यू आ जाएगी log two divide by one, half life इसका। तो यहां पे lambda x by lambda y जो होगा वो वन बाई टू हो जाएगा, तो ये वैल्यू यहां पे रख दी वन बाई टू इसकी जगह, तो एक्टिविटी ए नॉट कैंसिल हो गया, ये उधर गया तो सी वन की वैल्यू हो गई minus A naught by two के बराबर, ये सी वन की वैल्यू है। तो सी वन की value minus A naught by two, ये फर्स्ट हो जाएगा करेक्ट अपना। अब आगे आ, सिंगल करेक्ट है, अगले वाले पैसेज पे चलते हैं। तो रेशियो बताना है y का न्यूक्लियाई का टी इक्वल्स टू फोर और टी इक्वल्स टू जीरो पे। तो y के न्यूक्लियाई के लिए हमें इक्वेशन दे रखी है, उस इक्वेशन पे चलते हैं एक बार। तो y के न्यूक्लियाई कैलकुलेट करने के लिए जीरो और किसी टाइम पर यहां से इस इक्वेशन से लिखते हैं हम, तो ये एन वाई इक्वल्स टू, ये एक ही एक्टिविटी थी किसी भी टाइम पर, तो एक ही एक्टिविटी हम लिख सकते हैं, किसी भी टाइम पर एक्टिविटी हो जाएगी A naught e raise to power minus lambda t, क्योंकि ए फर्दर केवल वाई में डीके हो रहा है कहीं से फॉर्म नहीं हो रहा, तो एक ही एक्टिविटी हम इस तरह से बोल सकते हैं। और प्लस ये वैल्यू आया था lambda x lambda y one by n, one by two sorry, और ये था activity of y lambda y, तो ये एक्टिविटी ऑफ वाई क्या लिख सकते हैं, लैम्डा वाई एन वाई, और सी की वैल्यू थी minus A naught by two e raise to power minus lambda y t, ये था। तो वाई के न्यूक्लियाई हमें कैलकुलेट करने हैं, तो number of nuclei of y, इसको उधर ले गए हाफ को, तो ये इधर जाएगा, हाफ रह जाएगा उधर, और divide by lambda y by two कर देते हैं, और इधर रह गया A naught lambda x t e raise to power minus lambda x t और minus A naught by two e raise to power minus lambda y t के बराबर। इसे डिवाइड कर देंगे और ये हो गया एन वाई किसी भी टाइम पर इसके active nuclei, N naught two से भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो two e raise to power minus lambda x t minus A naught e raise to power minus lambda y t divide by lambda y, ये वैल्यू। अब यहां से किसी भी टाइम पर रेशियो पूछा हुआ है तो किसी भी टाइम पर रेशियो में ये लैम्डा नॉट तो कैंसिल हो जाएगा, सॉरी किसी भी टाइम पर नहीं, टी इक्वल्स टू फोर और टी इक्वल्स टू जीरो पर, तो जीरो और फोर पर जब इनका रेशियो लेंगे तो ये टर्म तो कैंसिल हो जाएगा एक्टिव न्यूक्लियाई का, तो N y at four by N y at zero, लैम्डा कैंसिल हो गया, ए नॉट कैंसिल हो जाएगा, ये फोर पे ये रह जाएगा two e raise to power minus lambda, lambda को बोल सकते हैं L N two by half life जिसका टू आवर था इसका, और टाइम यहाँ पे फोर लिखा हुआ है, माइनस ए नॉट कैंसिल हो ही गया था, e raise to power minus L N two by इसका हाफ लाइफ था वन इंटू फोर, और ये बाकी वैल्यूज कैंसिल हो गई थी, पावर जीरो लिखेंगे तो टी इक्वल्स टू जीरो पर ये वैल्यू रह जाएगा टू माइनस वन, ये वन रह जाएगा, तो ये रह गया टू, ये रह गया फोर, फोर को ऊपर ले जा सकते हैं, तो ये लिखा हुआ है टू पावर टू, तो माइनस वन बाय फोर ये वैल्यू, ये वैल्यू हो जाएगा माइनस ई सॉरी टू की पावर फोर तो बाय सिक्सटीन ये वैल्यू हो जाएगा। तो ये रेशियो आ गया यहाँ पे बाय टू, तो half minus one by sixteen, तो ये वैल्यू हो गया half minus one by sixteen, sixteen eight seven by sixteen के बराबर, तो सेवन बाई सिक्सटीन के बराबर ये वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि लॉग टू इंटू टू को हम लिख रहे हैं लॉग टू की पावर टू और e raise to power minus log two raise to power two means one upon two raise to power two four, ऐसे ये लिखा हुआ है। तो ये इसके न्यूक्लियाई टी इक्वल्स टू जीरो और टी इक्वल्स टू फोर पे जो रेशियो आएगा वही आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पैराग्राफ टू, इसके अंदर हमें फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में बता रखा है कि न्यूमेरिकल वैल्यू। क्वेश्चन पे चलते हैं एक बार। तो क्वेश्चन में क्या बोल रखा है कि एक बी का मास दे रखा है और ये एक फ्लावर पे बैठी हुई है, टोटल मास कितना है, स्टेम सपोर्ट कर रही होगी, सिग्निफिकेंट डिजिट्स के साथ बताना है। तो टोटल मास मतलब इनका सम, तो टोटल मास हो गया zero point zero one two three और फिर उसके बाद थ्री के बाद एट सेवन, ये टोटल इतना आ गया। लेकिन जब भी हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ऐड या सब्ट्रैक्ट करते टाइम पर डेसिमल के बाद नंबर ऑफ डिजिट जो सबसे कम होंगे वो कंसीडर करने हैं सिग्निफिकेंट डिजिट्स में। तो डेसिमल के बाद यहाँ पे जीरो को तो काउंट कर रहे नहीं, करेंगे नहीं, तीन सिग्निफिकेंट डिजिट्स हुए तो टोटल तीन यहाँ पे कंसीडर करना है। लेकिन इसको जब राउंड ऑफ करेंगे तो एट सेवन को राउंड ऑफ करेंगे तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी फोर, तो ये इसका हम मास बोल रहे होंगे, तो इसका मास हो जाएगा zero point zero one two four K G. Question number four, four के अंदर बोल रखा है कि रेडियस एक वायर का गिवन है, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, तो area of cross section of wire significant digits के साथ बताना है। तो वायर का cross sectional area pi r square करेंगे और जब भी हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, तो उसमें number of significant digits, total number of significant digit जो है किसी में भी जो लीस्ट वो कंसीडर करनी है। तो यहाँ पे total number of significant digits two है, इसमें पाई एक कांस्टेंट है तो इसमें number of significant digit four नहीं, इनफाइनाइट है, तो ये इनफाइनाइट, ये एक तरह से आर इंटू आर किया हुआ है, इसमें सिग्निफिकेंट डिजिट टू, इसके अंदर टू, तो जो रिजल्ट आएगा एरिया का उसमें number of significant digit two होने चाहिए। फर्स्ट है नहीं, सेकंड में थ्री है, इसमें फोर है, तो ये हो जाएगा four. Next question section B, ten questions है, one and more than one correct वाले। तो फर्स्ट क्वेश्चन में एक इलेक्ट्रॉन हीलियम प्लस आयन में जंप कर रहा है थर्ड एक्साइटेशन स्टेट से सेकंड में और देन सेकंड टू फर्स्ट, तो ratio of wavelength, momentum and energy of photon are A B C respectively, तो इनका वैल्यूज बताना है। तो third excitation state means n equals to four, second excitation state means n equals to three और first means n equals to two. तो यहाँ जंप करके आया लैम्डा वन वेवलेंथ मान लेते हैं, इसमें जंप करके आया लैम्डा टू वेवलेंथ। तो लैम्डा वन और लैम्डा टू का रेशियो बताना है, तो one by lambda equals to R Z square, R Z square दोनों में कॉमन रहेगा, तो वन बाई लैम्डा टू पहले लिख लेते हैं, तो आर जेड स्क्वायर कॉमन है, इसमें वैल्यू आ जाएगी one by R one square two का square minus one by R two square three square, और divide by one by lambda one लिखेंगे तो आर जेड स्क्वायर दोनों में कॉमन, तो ये आ जाएगा, ये था नाइन, और इसमें आ जाएगा one by R one square nine minus one by R two square sixteen, तो ये रेशियो आएगा। वैल्यू हो गई five by four into nine divide by sixteen minus nine seven by sixteen into nine, nine cancel हो जाएगा फोर से फोर टाइम्स, तो ये आ जाएगा फोर फाइव ट्वेंटी बाय सेवन। तो वेवलेंथ का रेशियो है ट्वेंटी बाई सेवन, फर्स्ट हो जाएगा, मतलब A equals to twenty by seven wavelength आ जाएगा। फिर सेकंड बोल रखा है, बी बोल रखा है कि मोमेंटम का रेशियो, तो मोमेंटम फोटोन का मोमेंटम होता है P equals to H by lambda, lambda के इनवर्स रेशियो में, ये भी ठीक है, बी भी हो जाएगा। सी बोल रखा है फोटोन की एनर्जी, तो फोटोन की energy H C by lambda, तो लैम्डा के इनवर्स रेशियो में, तो सी वाला गलत है, लेकिन ये बोल रखा है कि C equals to one by A, तो ये ठीक है, रेशियो सेम ही रहेगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन में फर्स्ट सेकंड थर्ड ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सेकंड पे। क्वेश्चन नंबर सेकंड में बोहर मॉडल में हाइड्रोजन में radius of nth orbit is proportional to n square, तो आर की वैल्यू यही होती है R naught n square by Z, तो पैरा करेक्ट है। दूसरा total energy of electron in nth orbit is inversely proportional to n, जबकि एनर्जी होती है n square by Z square के प्रोपोर्शनल। थर्ड में बोल रखा है कि angular momentum is integral multiple of h upon two pi, वो एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होता है, इसलिए ये गलत है। The magnitude of potential energy of the electron in any orbit is greater than kinetic energy. Magnitude की बात कर रहा है तो magnitude 27.2 z square by N square, यहाँ पे ये Z square by N square था, तो Z square by N square ये पोटेंशियल एनर्जी रहेगी और काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी 13.6 Z square by N square. तो it means potential energy का जो मैग्नीट्यूड है वो ग्रेटर होगा काइनेटिक एनर्जी के मैग्नीट्यूड से, तो इसलिए यहाँ पे ये हो जाएगा फोर्थ, फर्स्ट और फोर्थ करेक्ट है। Next question number three, question number three, three के अंदर बोल रखा है कि white light wavelength range consider करनी है 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर और एनर्जी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है स्पेक्ट्रम के अंदर। अब लाइट जो है वो इंसिडेंट हो रही है मेटल ए पे जिसका वर्क फंक्शन 1.55 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और सैचुरेटेड करंट जो है वो इसके अंदर 6 मिली एम्पियर फ्लो हो रहा है इस कंडीशन में। अब जो मेटल बी है उसका वर्क फंक्शन 2.48 है, इस पे लाइट इंसिडेंट हो रही है सेम, तो इसके करस्पॉन्डिंग बताना है। तो पहला ऑप्शन बोल रखा है कि stopping potential of metal A, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल मेटल ए का कैलकुलेट करने के लिए हम बोल सकते हैं कि जो मैक्सिमम एनर्जी वाला फोटोन आएगा, मतलब मिनिमम वेवलेंथ, वो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का इलेक्ट्रॉन निकालेगा, तो उसको रोकने के लिए जो पोटेंशियल चाहिए वो मैक्सिमम स्टॉपिंग पोटेंशियल हो गया और वही स्टॉपिंग पोटेंशियल बोल रहे हैं। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि एच सी बाई लैम्डा 12400 या 1240 electron volt nanometre divide by maximum energy वाला फोटोन मतलब 400 nanometre minus work function 1.55 electron volt, इसको हम यहाँ पे इसका stopping potential E V naught से कंपेयर कर रहे हो, तो ये वैल्यू आ जाएगी, नैनोमीटर कैंसिल हो गया, 0.3.1, मतलब मैक्सिमम एनर्जी का जो फोटोन आ रहा है वो 3.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का आ रहा है और उसके करस्पॉन्डिंग जो वर्क फंक्शन आएगा 0.22 दे रखा है ये, जबकि 1.5 के अराउंड वैल्यू आ रही है, तो पहला गलत। सेकंड में बोल रखा है कि stopping potential for metal B, B के लिए, तो बी के लिए भी वही है कि maximum energy 3.1 electron volt minus work function 2.48 EV naught equals to E, EV equals to EV naught. तो डिफरेंस लिया तो ये आ गया 52 62 0.60 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल आ गया 0.62 वोल्ट, ठीक है। नेक्स्ट में बोला क्या कि saturated saturation photo current of metal B will be 2 milli ampere और या फिर 18 बाई 11। तो बी के लिए सैचुरेशन करंट निकालते हैं, तो देखें इस तरह से कर सकते हैं कि पहले ये निकाल ले कि ये जो 1.55 वाला है ए, इस पे जो एनर्जी इंसिडेंट हो रही है उसमें से कितने फोटॉन्स इलेक्ट्रॉन निकाल पा रहे होंगे या किस रेंज के फोटॉन्स इलेक्ट्रॉन निकाल पा रहे होंगे। तो जितने फोटॉन्स एन ए पे आ रहे होंगे वो अगर सैचुरेटेड करंट बोल रहे हैं तो पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन्स निकाल रहे होंगे, उसी के करस्पॉन्डिंग करंट फ्लो हो रहा होगा सैचुरेटेड करंट। सेम ऐसे बी पे देख ले कि बी पे कितने फोटॉन्स जो है वो इलेक्ट्रॉन निकालने पे कैपेबल है, और जितने इलेक्ट्रॉन निकलेंगे बी पे उतना सेचुरेशन करंट हो जाएगा उस पर। तो पहले ये निकालने की stopping potential sorry threshold wavelength कितना है, ताकि हम देख सके कि किस रेंज वाला फोटोन्स इस पे फोटो करंट फ्लो करवाएगा। तो पहले वाले के लिए हम कैलकुलेट करते हैं थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, तो S C by lambda equals to work function, तो वर्क फंक्शन डिवाइड कर दिया 1.55 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये लैम्डा नॉट थ्रेशोल्ड पहले के लिए, तो ई वी नॉट कैंसिल हो गया 1.55, तो ये वैल्यू 1.53 से लगभग डिवाइड कर दो इसको, तो 3 से 0.5 के अराउंड ये वैल्यू आ जाएगी, तो 3 से 4 3 3 के अराउंड, और ये वैल्यू मतलब ग्रेटर देन 7000 एंगस्ट्रॉम ये आ रही है। इसका मतलब इसके करस्पॉन्डिंग तो हर तरह का फोटोन जो आएगा वो फोटो इलेक्ट्रॉन निकालने में कैपेबल है, तो सारे फोटोन फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकाल रहे होंगे और उसके करस्पॉन्डिंग फोटो करंट फ्लो हो रहा होगा। अब इसके अकॉर्डिंग देखते हैं, तो इसमें थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के लिए डिवाइड कर दिया वर्क फंक्शन 2.48 से, इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इलेक्ट्रॉन वोल्ट गया, और ये इसका लगभग डबल ही है, तो ये आ जाएगा 500, तो 500 नैनोमीटर दूसरे वाले के लिए। इट मींस 400 नैनोमीटर से 500 वाले ही केवल इसमें से फोटो करंट या फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकाल रहे होंगे, जिसकी वजह से फोटो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा होगा। तो अब हमें ये कंपेयर करना है कि अगर total number of photons N आ रहे हैं इसके करस्पॉन्डिंग, तो 400 से 500 की रेंज में कितने फोटॉन्स आ रहे होंगे। तो इसके लिए ये बोल रखा है कि एनर्जी जो है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है इसके अंदर, तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो एनर्जी वाइज देखना चाहें तो अगर इस स्पेक्ट्रम में मतलब टोटल 300 का डिफरेंस है, इसके करस्पॉन्डिंग अगर एनर्जी टोटल ई आ रही है तो 400 से 500 का मतलब डिफरेंस हो गया 100 का, तो 100 के करस्पॉन्डिंग एनर्जी कितनी आएगी। तो एनर्जी वाइज तो वन थर्ड हो जाएगा, लेकिन एनर्जी नहीं कंपेयर करनी है, हमें फोटोन्स कंपेयर करना है। तो फोटोन्स जरा कंपेयर करते हैं कि इसके अंदर फोटोन्स कितने आ रहे होंगे। तो एनर्जी यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो हम ये कर सकते हैं कि per unit wavelength fix energy आएगी। पर यूनिट वेवलेंथ एनर्जी हमने कंसीडर कर ली, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है एनर्जी, तो हर एक स्पेक्ट्रम मतलब हर एक वेवलेंथ के करस्पॉन्डिंग फिक्स एनर्जी है। तो हम एक छोटा सा एनर्जी डिफरेंस ले लेते हैं, एनर्जी बैंड ले लेते हैं या वेवलेंथ डिफरेंस। तो इतने डिफरेंस के अंदर इतनी एनर्जी आ रही होगी, P into D lambda, P हमने कंसीडर कर रखा है यूनिट वेवलेंथ पे जो एनर्जी आ रही है, डी लैम्डा एक छोटे से स्पेक्ट्रम में जो एनर्जी आई है। अब इस एनर्जी को फोटोन की एनर्जी से डिवाइड कर दें एक फोटोन की एनर्जी से। तो ये इस रेंज में फोटोन्स की एनर्जी डिवाइड बाय एक फोटोन की एनर्जी, तो ये नंबर ऑफ फोटोन्स हो गए इस रेंज के। अब इसको इंटीग्रेट करते हैं तो ये हमें टोटल नंबर ऑफ फोटोन्स बता सकता है यहाँ पे। तो ये टोटल नंबर ऑफ फोटोन्स की वैल्यू आएगी। पी क्या था, यूनिट वेवलेंथ पे एनर्जी कितनी आ रही है और कांस्टेंट है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड था। डी लैम्डा रेंज के कितनी एनर्जी आएगी, तो ये तो डी लैम्डा रेंज में ऐसे कंसीडर कर सकते हैं कि अगर हम बोल रहे हैं four thousand nanometre, four hundred nanometre, तो 400 नैनोमीटर में थोड़ा सा रेंज डिफरेंस मान लो 1 नैनोमीटर का, तो इस रेंज में कितनी एनर्जी आ रही है 400 नैनोमीटर से इस रेंज में, और डिवाइड बाय फोटोन की एनर्जी लिख दी, एक फोटोन की तो टोटल नंबर ऑफ फोटोन्स आ जाएंगे। अब ये वैल्यू देखोगे तो ये आ गया P by H C lambda D lambda, तो ये आ जाएगा लैम्डा स्क्वायर, रेंज लिखनी बाकी है। तो पहले ए के करस्पॉन्डिंग तो 400 से 700 और बी के करस्पॉन्डिंग 400 से अभी थ्रेशोल्ड निकाला था 500, वहां तक की रेंज वाले आएंगे। तो फोटॉन्स कंपेयर कर लेते हैं पहले में और दूसरे में, तो यहाँ पे वेवलेंथ की रेंज आ जाएगी, तो 7 से 4 तो इसमें आ जाएगा, रेशियो लेना है, रेशियो लेना है तो बाकी सारी वैल्यूज हटा दो, 7 का स्क्वायर 49, सॉरी बाई 2 भी था लेकिन वो रेशियो में कैंसिल हो जाएगा, तो 4900 माइनस 1600 डिवाइड बाय इसमें 5500 तक, 400 से 500, तो 2500 माइनस 1600, रेशियो में वो जीरो कैंसिल कर दिए सारे, तो ये रेशियो आ गया यहाँ पे 3 3 और डिवाइड बाय ये आ गया 9 या 11 बाय 3। मतलब दूसरे वाले के अंदर जो फोटोन्स है पहले के कंपैरिजन में 3 बाई 11 टाइम्स आ रहे हैं, तो दूसरे के फोटोन्स हो गए पहले के कंपैरिजन में 3 बाई 11 टाइम्स। जितने फोटोन्स कैपेबल है इलेक्ट्रॉन्स निकालने में उतना ही फोटो करंट फ्लो होगा, तो इसी के प्रोपोर्शनल फोटो करंट बोल दूं, तो हम बोल सकता हूं कि फोटो करंट जो सेकंड में आएगा वो 3 by 11 times photo current in first जो था 6 मिली एम्पियर, तो ये आ गया 18 बाई 11 मिली एम्पियर सेकंड के अंदर फोटो करंट फ्लो हो रहा होगा। तो अपना सेकंड और फोर्थ ऑप्शन इसके according correct. Next question number 4, question number 4 में टी इक्वल्स टू 0 पर एक सैंपल दे रखा है ए का, जिसमें जो डीके रेट है वो सैंपल बी के बराबर है टी इक्वल्स टू 60 पर जो बी की वैल्यू। अब डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट ए और बी के लैम्डा और लैम्डा बी दे रखा है, लैम्डा बी की वैल्यू ज्यादा है तो हाफ लाइफ कंपेयर करेंगे तो L N two by lambda बोलते हैं, तो half life of A greater than half life of B, तो बी जल्दी जल्दी डीके हो रहा होगा, ए स्लोली डीके हो रहा होगा। तो अब इसमें half life of radioactive A, पहले मैं हाफ लाइफ पूछा है तो half life of A is greater than B, first correct हो जाएगा। फिर सेकंड ऑप्शन में बोल रखा है कि 60 मिनट पे number of atoms in sample of material A is greater than at of B. अब नंबर ऑफ एटम्स के लिए कंपेयर किया हुआ है तो शुरुआत में सैंपल में जो एक्टिविटी थी, रेट ऑफ डीके बोल दो या एक्टिविटी बोल दो, वो सेम बोल रखी थी, इसकी जीरो पे और इसकी सिक्सटी पे। तो हम बोल सकते हैं कि lambda A N zero A equals to lambda B N B at sixty, ये बराबर बोल रखे हैं। तो यहाँ पे अब बोल रखा है कि सिक्सटी मिनट पे, तो ये तो जीरो पे जब बराबर आ रहा है, इस तरह की कंडीशन है, तो सिक्सटी पे तो ये क्या होंगे, और डीके होंगे सिक्सटी मिनट तक, तो तो ये कुछ डीके हो जाएंगे उस टाइम तक। तो इसलिए यहाँ पर ए के जो नंबर ऑफ एक्टिव एटम्स है वो हम कंफर्मली नहीं बोल सकते कि ए के ज्यादा ही होंगे, बी से डिक्रीज होंगे, तो डिक्रीज होंगे, इसकी वजह से ये कम हो रहा होगा। हाँ, और वैल्यू वाइज ये वैल्यू तो डिक्रीज हुई ओवरऑल वैल्यू, तो लैम्डा ए एन ए कम हो जाएगा लैम्डा बी एन बी से सिक्सटी पे, ये डीके होने की वजह से। और लैम्डा ए छोटा है लैम्डा बी से, तो यहाँ पे एन ए और एन बी की वैल्यू डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर पाएंगे, तो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो इसलिए हम कंफर्म नहीं है इस वाले के लिए, सेकंड के लिए। Two sample will never have same decay rate simultaneously. Decay rate simultaneously same है कि नहीं है, तो उसके लिए डीके रेट का एक बार ग्राफ बना लेते हैं इनका। तो डीके रेट का ग्राफ किसी टी टाइम पे डीके रेट बराबर हुई है, इसकी ए की तो जीरो पे, इसकी सिक्सटी सेकेंड पे बी की। तो ए को तो यहां से स्टार्ट करूंगा, बी कहीं ऊपर से स्टार्ट होगा। अब बी के लिए जो डीके रेट है या बी का हाफ लाइफ कम है, या ये देख लो कि डीके रेट जो है वो बी की ज्यादा होगी, या ये देख लो activity A naught e raise power minus lambda B T, lambda B की वैल्यू ज्यादा है तो स्लोप बी का ज्यादा होगा, जल्दी डिक्रीज होगा तो बी का स्लोप ज्यादा, ए का स्लोप थोड़ा कम, इस तरह से होगा तो कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट भी करेंगे फिर ये। इसका मतलब सैंपल में डीके रेट साइमल्टेनियसली किसी न किसी टाइम पर सेम होगी, तो सेम डीके रेट नहीं होगी तो ये तो गलत हो गया और ये सही हो जाएगा, तो अपना फर्स्ट और फोर्थ इसके अंदर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में photo electrons of energy 4.25 electron volt strike कर रहे हैं मेटल ए पे और फोटो इलेक्ट्रॉन्स निकाल रहे हैं maximum kinetic energy T A के, मींस फोटोन की एनर्जी ये थी, वो एनर्जी कुछ वर्क फंक्शन में गई प्लस काइनेटिक एनर्जी में गई, और उसकी डी ब्रोगली वेवलेंथ दे रखी है जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं उनकी, और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी वाले इलेक्ट्रॉन्स की। तो डी ब्रोगली वेवलेंथ हो जाएगी H C by lambda, sorry H by P equals to de Broglie wavelength, तो एच बाई पी, पी को लिख सकते हैं root two M kinetic energy, ये लैम्डा ए। फिर ऐसे बी के लिए बोल रखा है कि maximum energy of photo electrons वर्क फंक्शन बी और इसको बोल रखा है टी बी, और इसके करस्पॉन्डिंग डी ब्रोगली वेवलेंथ जो आ जाएगी वो आ रही है इसमें लेमडा बी के बराबर। अब दे रखा है एक तो कि लेमडा ए और लेमडा बी का रेशियो, इसमें काइनेटिक एनर्जी का डिफरेंस। तो देखें lambda B equals to twice of lambda A, तो जरा यहाँ पे रेशियो ले लेते हैं, तो lambda A by lambda B हो जाएगा वन बाई टू, तो इधर वन बाई टू, और lambda A by lambda B कर रहे हैं तो टी बी ऊपर हो जाएगा डिवाइड बाई टी ए का root. It means T B जो है वो टी ए का बाई फोर है, टी बी की वैल्यू टी ए बाई फोर है। तो यहाँ पे टी बी की जगह लिख दिया टी ए बाई फोर, तो टी ए तो ये आ जाएगा three T A by four, इसको इधर लिया इक्वल्स टू वन पॉइंट फाइव, तो टी ए की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से two electron volt. T A की वैल्यू टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो टी बी की वैल्यू आ गई पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये है टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इससे वर्क फंक्शन इसकी वैल्यू आ गई two point two five electron volt और इस वर्क फंक्शन की वैल्यू आ गई फोर पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो work function of A two point two five correct है, work function of B four point two correct है, kinetic energy of A two correct है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ बी 2.72 वो रॉन्ग है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड ये करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में दो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, हाफ लाइफ टी ए और टी और टू टी दे रखा है, initially equal number of nuclei है और टाइम फोर टी के बाद ratio of their number of nuclei x and ratio of number of nuclei x बोल रखा है और एक्टिविटी का वाई बोल रखा है, तो ये पूछा हुआ है। तो फोर हाफ लाइफ के बाद, फोर हाफ लाइफ के बाद जो ए है ये मान लेते हैं, फोर हाफ लाइफ के बाद ये हो जाएगा एन not T था उसका हाफ लाइफ, तो फोर हाफ लाइफ हो गई फोर टी, तो फोर हाफ लाइफ के बाद हो जाएगा टू की पावर फोर, तो एन not by sixteen. B के लिए लिखेंगे तो बी हाफ लाइफ है उसकी टी और फोर हाफ लाइफ के बाद पूछा था, इसकी हाफ लाइफ है टू टी, तो इसमें एक तरह से टू हाफ लाइफ हो गई, तो टू हाफ लाइफ के बाद इसके नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई हो जाएंगे एन not by two की power two, N naught by four. और initial number of nuclei same थे तो इसलिए ये इसके एक्टिव नंबर ऑफ न्यूक्लियाई हो जाएंगे। तो इसमें पहले बोल रखा है कि नंबर ऑफ न्यूक्लियाई कितने होंगे इस टाइम के बाद, तो नंबर ऑफ न्यूक्लियाई का रेशियो आ जाएगा इनका one by sixteen by one by four, तो ये वन बाई फोर इसका न्यूक्लियाई का रेशियो रह जाएगा वन बाई फोर, तो ये सेकंड हो जाएगा। फिर बोल रखा है कि इनकी एक्टिविटी का रेशियो, तो एक्टिविटी का रेशियो लिखेंगे लैम्डा इंटू एन, ये एक्टिविटी होगी। अब लैम्डा को लिख सकते हैं L N two by half life N two N. तो एक्टिविटी ए की पहले लिखते हैं, तो ए की एक्टिविटी आ गई L N two by half life T और एक्टिव न्यूक्लियाई है N naught by sixteen. B की जो एक्टिविटी आ जाएगी वो आ जाएगी L N two by by half half life इसकी इसकी हाफ लाइफ है टू टी और ये है एन not by four. तो इनका रेशियो निकालेंगे तो ये वन बाई टू है, तो ये वन बाई टू रेशियो में आ जाएगा। तो सेकंड और थर्ड इसके अंदर करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन में potential difference X x-ray tube के अक्रॉस इंक्रीज कर रहे हैं, तो इसका रिजल्ट क्या होगा? तो एक्सरे ट्यूब के अक्रॉस जब पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज करते हैं तो जो इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहे थे उन इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी टकराने से पहले। तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी तो टकराएंगे तो मैक्सिमम लॉस भी बढ़ जाएगा, एनर्जी लॉस बढ़ जाएगा तो ज्यादा एनर्जी के फोटॉन्स एमिट होंगे। तो इसकी वजह से क्या होगा, तो इसकी वजह से हम बोल सकते हैं कि जो वेवलेंथ है वो मिनिमम वेवलेंथ जो है वो डिक्रीज हो जाएगी एनर्जी उसकी इंक्रीज होने की वजह से। और जो इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी के बारे में हम बोल सकते हैं यहाँ पे कि इंटेंसिटी इस केस में अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स उतने निकल रहे थे तो हर एक की एनर्जी बढ़ रही है, तो इंटेंसिटी हम एक तरह से बोल सकते हैं कि इंक्रीज ही हो रही होगी उसकी, क्योंकि इंटेंसिटी क्या बोलेंगे, नंबर ऑफ फोटॉन्स और एक फोटोन की एनर्जी कंसीडर करते हुए, तो इसलिए इसके बेसिस पे बोल सकते हैं कि इंटेंसिटी इंक्रीज होगी, तो डिक्रीज नहीं है, रिमेन अनचेंज नहीं है, इंक्रीज हो रही होगी वेवलेंथ, तो केवल फोर्थ ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट में एक फिजिकल क्वांटिटी दे रखी है, तो मैक्सिमम परसेंटेज एरर पी के अंदर पूछा हुआ है। तो ए के अंदर परसेंटेज एरर का थ्री टाइम्स थ्री, बी के अंदर परसेंटेज एरर का टू टाइम्स सिक्स, डी के अंदर परसेंटेज एरर सीधा एडिशन, डी की सी के अंदर परसेंटेज एरर का हाफ पॉइंट वन पॉइंट फाइव। तो ये मैक्सिमम परसेंटेज एरर जो पी के अंदर आ जाएगी उसकी वैल्यू हो गई थ्री थर्टीन फोर्टीन पॉइंट फोर परसेंट। तो मैक्सिमम परसेंटेज एरर जो आ जाएगी इसके अंदर वो हो जाएगी फोर्टीन पॉइंट फोर परसेंट के अराउंड। फिर maximum percentage error in P four, ये तो नहीं है। Maximum error in contribution by the measurement of B, अब इसके अंदर जो मैक्सिमम एरर कंसीडर कर रहे हैं या किसके करस्पॉन्डिंग आ रहा है, तो वो मैक्सिमम एरर बी के करस्पॉन्डिंग इसके अंदर आ रहा है। तो मिनिमम एरर जो आ रही है, मिनिमम एरर 1.5 सी के करस्पॉन्डिंग आ रही है, तो मैक्सिमम एरर आ जाएगी बी के अराउंड और सी, और तो लगभग 1.14% के अराउंड इसमें एरर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें बोल रखा है consider a vernier caliper in which each one centimetre of main scale is divided in eight equal part. Means main scale का जो लीस्ट काउंट है वो हो गया वन बाई एट, क्योंकि हर एक सेंटीमीटर को आठ पार्ट में डिवाइड किया हुआ है।
और दूसरी तरफ एक स्क्रू गेज बोला हुआ है जिसमें 100 डिवीजन है सर्कुलर स्केल में, और ये बोल रखा है कि वर्नियर कैलिपर जो है उसके 5 डिवीजन 4 से कोइंसाइड हो रहे हैं। तो वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट हम अलग निकाल सकते हैं। तो 1 माइनस नंबर ऑफ डिवीजन जो मैच हो रहे हैं मेन स्केल के divide by number of division in circular scale. तो इसका लीस्ट काउंट आ गया 1 बाई एट इंटू फाइव फोर्टी, तो 1 बाई फोर्टी सेंटीमीटर इसका लीस्ट काउंट, ठीक है। एम एम में लिखोगे तो 1 बाई फोर एम एम इसका लीस्ट काउंट हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या बोल रखा है कि जो एक कंप्लीट रोटेशन में सर्कुलर स्केल 2 लीनियर डिवीजन के बराबर आगे खिसक जाता है सर्कुलर स्केल में। अब इसमें ऑप्शंस में बोल रखा है कि pitch of a screw gauge is twice the least count of vernier caliper, कि अगर इसके लीस्ट काउंट का डबल अगर इसका पिच है तो पिच की वैल्यू हो गई two by four M M. The least count of the screw gauge is 0.01। तो ये पिच आ गया, pitch by total number of division, ये लीस्ट काउंट बोलेंगे तो टोटल नंबर ऑफ डिवीजन है 100, तो ये आ गया 0.5 और टेन इस पावर माइनस टू एम एम, ये इसका लीस्ट काउंट आ जाएगा जो हो जाएगा 0.005, तो ये हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग सेम स्टेटमेंट है, तो 0.005 एम एम हो जाएगा। अब थर्ड में बोल रखा है कि least count of linear scale of a screw gauge is twice the least count of vernier caliper then least count of screw gauge. अब बोल रखा है कि least count of linear scale वो ट्वाइस है, तो ये इसके इसका इसका डबल जो है वो लीस्ट काउंट मेन स्केल का, सर्कुलर की मेन स्केल, और पिच क्या है, पिच उसका डबल है, तो पिच लेंथ कितनी आ जाएगी इंटू टू, ये हो गई सर्कुलर स्केल में। नंबर ऑफ डिवीजन है सर्कुलर स्केल में 100, तो ये उसका लीस्ट काउंट आ गया सर्कुलर का, तो ये आ गया one by hundred M M means zero point zero one M M के बराबर, तो ये आ जाएगा 0.01। फोर्थ सेम स्टेटमेंट है, तो सेकंड और थर्ड इसमें करेक्ट हो जाएगा। नाइन्थ के बाद question number 10, question number 10 में दो वर्नियर कैलिपर दे रखे हैं, one M M, one centimetre division 10 equal parts में डिवाइड किया हुआ है मेन स्केल का, मीन्स हर एक डिवीजन जो है वो एक एम एम का है, और सी वन में 10 equal division corresponding to 9 main scale division. तो सी वन में तो नॉर्मल सा ही बोल रखा है कि इसमें 10 डिवीजन है, इसके 9 से कोइंसाइड हो रहा है, जबकि सी टू में उल्टा बोल रखा है कि 10 डिवीजन जो है वो 11 के करस्पॉन्डिंग मैच हो रहे हैं। तो इसमें बताना है कि measured value by centimetre in centimetre by caliper C one and C two, C one कितना मेजर कर रहा है। तो मेन स्केल रीडिंग तो ये आ गई, मेन स्केल रीडिंग तो हो गई 2.8, ठीक है, और इसकी जो वर्नियर स्केल रीडिंग है वो कौन से से कोइंसाइड हो रहा है उसके करस्पॉन्डिंग देखेंगे तो यहाँ मैच हो रहा है, यहाँ मैच हो रहा है तो ये हो गया सेवन, और नॉर्मल वर्नियर कैलिपर ही है तो सीधा डेसिमल के बाद वैल्यू लगा सकते हैं, तो ये 2.87 ये पहले की रीडिंग है, तो पहले की रीडिंग तो 2.87 आ जाएगी, ये फर्स्ट हो गया। सेकंड में देखते हैं, तो सेकंड में मेन स्केल की रीडिंग तो ये आ गई, तो ये आ गई 2.8, ठीक है। वर्नियर स्केल रीडिंग कितनी है, तो ये इतना सा जो गैप है, ये थोड़ा सा गैप, ये हमें गैप पढ़ना है और यहाँ पे ये वाला मैच हो रहा है। तो देखें इसमें ये एक डिवीजन एक एम एम का है और इसके टोटल 11 डिवीजन जो है मेन स्केल के, वो इसके 10 डिवीजन के बराबर है, 10 इक्वल डिवीजन करस्पॉन्डिंग टू 11, तो 10 डिवीजन इसमें 11 डिवीजन के बराबर है, तो इसका एक डिवीजन जो है 10 डिवीजन 11 mm के बराबर, तो एक डिवीजन हो गया 1.1 mm का, एक 1.1 mm का है, तो ये जो फर्स्ट गैप है इनके बीच में, ये वाला गैप दोनों लाइंस के बीच में, ये गैप हो गया 0.1 का, तो ये गैप बढ़ गया हो गया 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, ये गैप 0.6 का है और ये गैप 0.7 का है। तो हमें ये छोटा सा डिफरेंस रह रहा था, वो हमें कैलकुलेट करना था। मीन्स ये वाला जो डिफरेंस है, ये इस लाइन और इस लाइन के बीच में डिफरेंस, ये कैलकुलेट करना था। तो ये मैच हो रहा था, यहां से यहां तक की ये लेंथ हो गई one two three four five six seven eight division eight M M, और इसके one two three four five six seven seven division, तो seven point seven M M. Difference रह गया पॉइंट थ्री एम एम का, तो ये जो थोड़ा सा डिफरेंस है ये पॉइंट थ्री एम एम का है। तो ये आ रहा था टू पॉइंट एट और पॉइंट थ्री एम एम का डिफरेंस, तो ये टू पॉइंट एट थ्री इसकी रीडिंग हो जाएगी। तो ये आंसर हो जाएगा इसके करस्पॉन्डिंग और इसके करस्पॉन्डिंग, ये थर्ड था, तो थर्ड और फोर्थ इसके अंदर आंसर अपना आ जाएगा। तो देखिए सेक्शन सी में question number one, average life time of excitation state of hydrogen atom, वो ten power minus eight second दे रखा है कि एक इलेक्ट्रॉन जो है वो इतने रिवॉल्यूशन कंप्लीट कर रहा है n equals to two state में, बिफोर n equals to one में आया उससे पहले। तो k की वैल्यू बतानी है, तो ये उस ऑर्बिट में कितने टाइम के लिए रह रहा है ये टाइम बता रखा है, इतने टाइम में कितने रिवॉल्यूशन कंप्लीट कर लेगा वो बोल रखा है। तो उसको एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में टाइम लगेगा two pi r by v के बराबर, ठीक है। अब इसमें ये वैल्यू हो गई टू पाई आर, आर की वैल्यू यहाँ पे गिवन भी है और zero point five three into ten S power minus ten, ये एंगस्ट्रॉम में ये वैल्यू थी। वेलोसिटी होती है रिवॉल्यूशन की two point one six into ten S power six metre per second, ये वेलोसिटी हो गई। तो इतना एक रिवॉल्यूशन में टाइम लगेगा इसको टी, तो एक रिवॉल्यूशन का टाइम आ जाएगा। अब इस टाइम में कितने रिवॉल्यूशन कंप्लीट करेगा, तो टी बाई कैपिटल टी, ये नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन इसके हो जाएंगे। तो ये वैल्यू है ten power minus eight और टी की वैल्यू, तो टी की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट वैल्यू जो है वो है two into three point one four into zero point five three, Two point one six into ten raise power, ये वैल्यू आ गई सिक्सटीन, तो ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ से सिक्सटीन ये था। तो ये वैल्यू अप्रोक्सीमेट अपनी आ जाती है eight into ten raise power six के अराउंड। और के की वैल्यू पूछी थी तो के की वैल्यू यहाँ पे ये एट के की value. Next question number two, question number two के अंदर एक पार्टिकल है, म्यूऑन दे रखा है और इलेक्ट्रॉन चार्ज तो एक इलेक्ट्रॉन के बराबर है लेकिन मास 208 टाइम्स है इलेक्ट्रॉन के मास का, और ऑर्बिट कर रहा है एक न्यूक्लियस के थ्री इलेक्ट्रॉन चार्ज है। न्यूक्लियस को इनफाइनाइट मास का कंसीडर करना है, बोहर मॉडल एप्लीकेबल है। तो एनथ ऑर्बिट की जो रेडियस है इसकी वो अप्रोक्सीमेट सेम रेडियस है फर्स्ट बोहर ऑर्बिट हाइड्रोजन की, तो एन की वैल्यू बतानी है। तो जो मास वेरी कर रहा है इलेक्ट्रॉन का, तो इलेक्ट्रॉन के मास पे डिपेंडेंसी कैसी है, तो उसके लिए हम ये बोल सकते हैं कि जो एनर्जी है पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी मास के प्रोपोर्शनल है और पोटेंशियल एनर्जी आर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो इसलिए यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी या काइनेटिक एनर्जी बोल दो, काइनेटिक एनर्जी प्रोपोर्शनल होगी मास के और पोटेंशियल एनर्जी भी, और वो वन अपॉन are के। तो जो रेडियस है वो मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसके साथ साथ रेडियस वाले टर्म में एन स्क्वायर बाई जेड भी है और न्यूक्लियस पे चार्ज हो गया थ्री ई, तो इसका मतलब इसकी जो रेडियस है म्यूऑन एटम की वो 208 बाय थ्री टाइम्स और एन स्क्वायर इस तरह से डिपेंड कर रही है। और ये जो रेडियस है वो हाइड्रोजन वाले के बराबर है, हाइड्रोजन के लिए एन की वैल्यू भी वन है, ये भी वैल्यू वन है, ये पूरा वैल्यू वन है, तो ये बोल सकते हैं। इसलिए यहाँ पर एन स्क्वायर की वैल्यू हो गई ये 208 इंटू थ्री, तो ये आ गया 624 और एन की वैल्यू हो गई 624 का रूट, तो ये अप्रोक्सीमेट कितना हो गया 25 के अराउंड, तो एन की वैल्यू 25 यहाँ पे होगी इसमें। Next question number three, question number three में एक हाइड्रोजन एटम जो है मूव कर रहा है वेलोसिटी you से और हेड ऑन इनलास्टिक कोलिजन इसने किया है एक दूसरे हाइड्रोजन एटम के साथ, स्टेशनरी हाइड्रोजन एटम के साथ, जो ग्राउंड स्टेट में थे दोनों। मिनिमम वैल्यू you बतानी है ताकि कोई सा भी एक जो है वो मिनिमम एक्साइटेशन स्टेट में चला जाए, मिनिमम एक्साइटेशन स्टेट में, और उसकी वेलोसिटी बता रखी है। तो आयनाइजेशन एनर्जी है तो कितना होगा, हाइड्रोजन का मास गिवन है। तो देखें हाइड्रोजन एक मूव करता हुआ दूसरे हाइड्रोजन से, स्टेशनरी हाइड्रोजन से कोलाइड हो रहा है। अब मिनिमम एनर्जी बोल रखी है तो जो भी लॉस होगा वो इसके एक्साइटेशन एनर्जी में चला जाना चाहिए, और मैक्सिमम लॉस होगा जब दोनों के बीच में कंप्लीटली इनइलास्टिक कोलिजन हो जाए।
और कंप्लीटली इनइलास्टिक कोलिजन में यहाँ पे वेलोसिटी जो आ जाएगी इनकी वो हाफ हाफ आ जाएगी। तो लॉस कितना हो जाएगा, तो एक की काइनेटिक एनर्जी हुई वन फोर्थ, वन फोर्थ, तो half kinetic energy, half loss हो गया तो one by four M V square के बराबर लॉस होगा। और ये लॉस एक्साइटेशन एनर्जी के अंदर चला जाना चाहिए और एक्साइटेशन एनर्जी जो हो जाएगी फर्स्ट एक्साइटेशन एनर्जी 13.6 से कैलकुलेट करके देखेंगे तो ये 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। तो 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, अब इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करेंगे तो वन बाई फोर मास दे रखा है वन के around one point zero zero seven eight into one point six six into ten to power minus twenty seven V square equals to ten point two electron one point six into ten to power minus nineteen. तो यहाँ से v की वैल्यू हम कैलकुलेट करेंगे तो ये लगभग आ जाएगी six point two four into ten to power four के अराउंड ये वैल्यू आ जाएगी। पावर केवल कंपेयर करनी है तो ये वेलोसिटी इसकी हो जाएगी थर्ड में। थर्ड के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर। Question number four में एक मेटेलिक सरफेस पे मोनोक्रोमेटिक लाइट आ रही है लेमडा वेवलेंथ की, तो स्टॉपिंग पोटेंशियल फाइव वोल्ट है, फाइव we not है। तो H C by lambda equals to five equals to five E V naught. अब इसको थ्री लेमडा से अगर इंसिडेंट करवा रहे हैं तो स्टॉपिंग पोटेंशियल वी नॉट है, तो वर्क फंक्शन कितना है, ये प्लस था यहाँ पे, S C by three lambda equals to five plus E V naught. तो work function in terms of S C by lambda पूछा हुआ है, तो इसको फाइव टाइम्स करके डिफरेंस ले लो, तो difference five by three minus one two by three S C by lambda, और इधर फाइव माइनस वन फोर, तो ये वैल्यू आ जाएगी S C by lambda, five था यहाँ पे, तो S C by lambda one by six, ये वर्क फंक्शन की वैल्यू आ जाएगी। तो एक्स की वैल्यू पूछी थी वो सिक्स हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में दो रेडियो एक्टिव मटेरियल ए और बी दे रखे हैं, डीके कांस्टेंट फाइव लेमडा और लेमडा दे रखा है। इनिशियली दोनों जो है वो सेम नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है, तो रेशियो ऑफ न्यूक्लियाई ए और बी के वन बाई ई कितने टाइम के बाद हो जाएंगे। तो ए के न्यूक्लियाई और बी के न्यूक्लियाई का रेशियो वन बाई ई है, और ए के न्यूक्लियाई होंगे initial number of nuclei e raise to power minus lambda T divide by B के न्यूक्लियाई इनिशियल तो एन नॉट ही है, ए का डी के कांस्टेंट फाइव लेमडा था, e raise to power minus lambda T, ये इनका रेशियो आ जाएगा। तो एन नॉट कैंसिल हो गया, तो वन बाई ई या e raise to power minus one equals to यहां पे आ गया e raise to power four lambda T. It means ये वैल्यू इसके बराबर है, तो four lambda T equals to one है, तो टी की वैल्यू हो गई वन बाई फोर लेमडा। तो इस एक्स की वैल्यू पूछी है तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे टू हो जाएगी, तो ये आ जाएगा वन बाई फोर लेमडा के बराबर, तो एक्स की वैल्यू टू। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर हमें दे रखा है कि एक एलिमेंट एटॉमिक नंबर नाइन का है, वो एमिट कर रहा है के अल्फा एक्सरे जिसकी वेवलेंथ है लेमडा, और एटॉमिक नंबर बताना है जिसमें के अल्फा की वेवलेंथ फोर लेमडा के बराबर हो। तो मॉजलेस लॉ के अकॉर्डिंग जो फ्रीक्वेंसी का रूट है वो प्रोपोर्शनल होगा atomic number Z minus B, या ये लिख सकते हैं Moseley's law root mu equals to A Z minus B. अब जब के अल्फा की बात करते हैं तो बी की वैल्यू वन है और ये वन अपॉन लेमडा, तो ये हम बोल सकते हैं C by lambda equals to A Z nine, B की वैल्यू वन हो जाती है फॉर के अल्फा। और फिर दूसरे के लिए बोल रखा है फोर लेमडा इमिट कर रहा है इक्वल्स टू ए जेड की वैल्यू पूछी है, बी की वैल्यू वन, तो रेशियो ले लेते हैं दोनों का, ये आ जाएगा रूट के बाहर वन बाई टू, तो जो ऊपर टू चला जाएगा तो two equals to eight by Z minus one, ये हो गया फोर, तो z minus one equals to four, तो z equals to five आ जाएगा। ठीक है, तो इसी के साथ अपना पेपर डिस्कशन खत्म होता है। Thank you.